हेलो एब्रीवर्न वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज आप सब के साथ शेर करने जारी हूं हिल्डी जूश तो चलिए कैसे बानाती हूं मैं प्रॉसेस दिखाती हूं उसके पहले मेरा जो चैनल में निव फ्रेंड है मेरा चैनल सबस्ट्रेट कर दिजिए और अच्छा लगे तो लाइक शेर जुरूर किजिए ओके फ्रेंड्स तो चलते हैं देखिए मैं इधर एक मीडियम साइज का एपल ले लिया और चार अंजीर ले लिया यह बहुत ही हल् यह बहुत है और थोड़ा मैं देखिए ऐपल को मैंने काट के काट लिया और मैं 100 ग्राम कर्या ग्रेब्स ले लिया और एक अंजीर को अब जस्ट इसका पीछे का हिस्सा को निकल के अब ले ले जिये इसको मैं एक चाड ले लिया अभी इसमें देखें मैं यह जो चाड अंजीर है ऐसे जास आधा टुक्रा करके इसको डाल दिया और जो ग्रेप्स 100 ग्राम करीब ग्रेप्स एंड जो एपिल यह भी 100 ग्राम होगा इसमें तीन ग्लाश अच्छा से जूज बन जाता है इसमें आप को डालना है हप से काम मतलब वान फोर्ट टीस्पून सॉल्ट जो आपका कला सॉल्ट बोलता है वह डाला मैंने आप इसमें एक ग्लाश देखें पानी डाला आप इसमें चाहिए तो थोड़ा गूर्ड ले सकता है गूर्ड ऐसे भी हेल्थ के लिए अच्छा है तो मैंने एक इस्पून देखें गूर्ड लिया आप इसको स्किप भी कर सकते हो कि यह नर्मल ऐसे आपका एपेल ग्रेप से ऐसे स्वीट हो जाता है बट फिर भी अगर आपको ज्यादा थोड़ा मीठा चाहिए तो मैंने एक इस्पून गूर्ड डला अब अब है कि इतना अच्छा देखिए बहुती गड़ा है अब चाहे तो इसमें और थोड़ा पतला चाहिए तो आप हलका सा पानी या दूद्ध आड़ कर सकते हैं और एक लिए हैं देखिए तीन ग्लाश का हो जाएगा जो मैं क्वांटिटी आपको बोली इसमें तीन ग्लाश देखिए अड़ाम से हो जाता है बहुत ही हेल्दी है आप लोग जूरूर ट्राइ किजिए बनाएं और पीके बताईए यह आपको कैसा लगा अब इसके उपर में थोड़ा सा हलका चाट मसाला देदीजिए तो आउट टेस्ट बढ़ जाता है इसका आप इसको थोड़ा मेंग्स भी कर सकते हैं तो देखिए रेडी है मेंग्स फ्रूट सहल दी जूश तो आप लोग जुरूर बनाएं घर पे पर लीजिए इसके साथ एंज्याएं किजिए आई होब आप सबको अच्छा लगेगा तब तक मिलते हैं नेक्स वीडियो में बा झाली